Welcome to my new another cooking blog और आज की जो ये रेसिपी है, ये है हमारी यूवी के बर्थडे वाले दिन की। तो उसकी जितनी भी रेसिपी है, वो मैंने आप लोगों के साथ में सारी शेयर कर रही हूँ। तो ये जो dal makhani की रेसिपी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है, वही क्रीमी टेक्सचर आपको मिलेगा और वही टेस्ट मिलेगा जो आप रेस्टोरेंट में और ढाबों में जाके खाते हो। जो वो लोग पूरी रात इनको कुक करते रहते हैं मतलब पूरी रात ये उनकी उबलती है बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर और फिर सुबह जाके वो इसकी दाल बनाते हैं। तो इतनी घुट जाती है वो तो वही रेसिपी मैं आप आज आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो यहाँ देखिए मैंने रात को भिगो के छोड़ दिया था एक कटोरी साबुत मूंग की दाल, जो सॉरी साबुत उड़द दाल, ठीक है। इस रेस ये जो दाल है इसके अंदर मैंने ली है साबुत उड़द दाल ली है मैंने, और उसी के साथ में मैंने लिया है वन फोर्थ कप लिए हैं मैंने राजमा और दो बड़े चम्मच लिए हैं मैंने चने की दाल के। अब मैं इसको पूरी रात मैंने भिगो के रख दिया है। अब सुबह मैंने इसको अच्छे से वॉश करके इसको बॉइलिंग के लिए छोड़ रही हूँ। इसमें मैंने डाली है आधी चम्मच डाली है मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची, नमक डाला है मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और मैंने इसके अंदर डाला है जो हमारा काला नमक होता है वो डाला है। तीनों चीज़ें डाल के मैंने इसको बॉइलिंग के लिए रख दिया है। दो बड़ी सीटी लगी है इसके अंदर और मैंने इसको आधा घंटा, आधा से पौन घंटा बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसको कुक होने के लिए छोड़ दिया। पौन घंटे के लगभग, पौन से एक घंटा हो गया होगा लगभग, एक घंटे के लगभग मैंने इसको स्लो फ्लेम पे इसको कुक होने के लिए छोड़ दिया। अब आप देख सकते हो कि कितनी अच्छे से ये घुटी घुटी हो गई है। रेस्टोरेंट वाली हमें इतनी ज़्यादा अच्छी क्यों लगती है? क्योंकि वो लोग इसको पूरी रात घुटने के लिए छोड़ते हैं, मतलब पूरी रात वो पकती रहती है धीरे धीरे। और यहाँ हम लोग इसको क्या फटाफट रेसिपी बनाने के चक्कर में कि इसको फटाफट हम बनाते हैं तो आधा घंटा में इसको बॉइलिंग कर लेते हैं और उतनी अच्छे से इसकी घुटाई नहीं कर पाते जितनी की रेस्टोरेंट वाले करते हैं। तो वो जो रेसिपी है वही मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ कि आप घर पे रेस्टोरेंट वाला टेस्ट कैसे दे सकते हो। तो वो जो बॉइलिंग की है वो मैंने आपको मेथड आपको बताया। अब यहाँ देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने बटर डाला है और साथ में मैंने तेल डाला है। इन दोनों चीज़ों को गर्म होने के बाद में यहाँ डाली है मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची। इससे क्या होगा कि आपकी सब्जी का जो है वो सॉरी दाल का जो है वो कलर बहुत ही प्यारा आएगा। आपको कुछ भी और एड ऑन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये जो dal makhani होती है इसमें एक्स्ट्रा मसाले कुछ भी नहीं जाते हैं, ये सिर्फ हमने लाल मिर्ची डाली है। इसी के साथ में देखिए यहाँ मैंने डाली है लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट, क्योंकि इसमें तीखेपन के लिए हम हरी मिर्ची डालते हैं, ठीक है। इसमें डाल दिए मैंने हरी मिर्ची ली है, क्वांटिटी मेरी काफ़ी ज़्यादा है तो इसके लिए मैंने यहाँ पे क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग इसमें एडजस्ट कर सकते हो कि अगर आप थोड़ी ले रहे हो तो दो से तीन हरी मिर्ची ले लो। और उसी के साथ में ही मैंने यहाँ डाले हैं चार मैंने टमाटर लिए हैं, जिसको मैंने ब्लांच नहीं किया, सिर्फ़ नॉर्मली उसकी प्यूरी बनाई है। अब आप देख सकते हो यहाँ कलर कितना फाइन कलर आ रखा है। ये कलर आता है सिर्फ़ उसी से जो हमने स्टार्टिंग में जो कश्मीरी लाल मिर्ची डाली है ना, उस वजह से इतना प्यारा कलर आता है। यहाँ आप देख सकते हो कि जो मसाले हैं कितने अच्छे से ये पक चुका है, आप देख सकते हो। तो इसी तरीके के हमें बिल्कुल मसाला हमें चाहिए और बहुत ही अच्छे से ये हमारा पक रहा है। आप इसका कलर देखिए और साइडों में इसके जो रोगन जिसको बोलते हैं ना, उसका कलर देखिए कितना प्यारा कलर है। यहाँ मैंने जो दाल हमने बॉईल की है, इस दाल को मैंने कम से कम दो बड़ी सीटी दी है। दो बड़ी सीटी के बाद में मैंने इसको एक घंटे के लिए बिल्कुल मंदी आँच पे मैंने इसको पकने दिया है। अब आप देख सकते हो कितनी अच्छे से ये घुट चुकी है। अब इसके साथ साथ में हमें जो मैशर होता है, आप चाहे उससे भी कर सकते हो, या फिर जो बड़ा वाला जो चमचा होता है, जैसे मैंने लिया है, बड़े वाला चमचा होता है, उससे भी आप इसको घुटा सकते हो। तो जो आ, मसाला हमारा तैयार हो चुका है, दाल हमने डाली है। जब दाल डाल दी है तो इसको दो से तीन मिनट हुए हैं पक पकते हुए, तो यहाँ मैंने डाल दिया है एक बड़ा ग्लास भर के मैंने दूध का, ठीक है, एक बड़ा ग्लास मैंने यहाँ पे दूध का डाला है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा कटोरी के लगभग जो हमारी घर की मलाई होती है, उसको अच्छे से मिक्स करके मैंने वो डाली है, ठीक है। इससे क्या होगा कि दूध और जो हमारी एक मलाई गई है, घर वाली मलाई गई है, इससे बहुत ही अच्छा इसका एक क्रीमी टेक्सचर आएगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला। अगर इसी तरीके से जैसे मैं यहाँ पे बना रही हूँ ना, इस तरीके से आप एक बार बनाइए। मैं कहती हूँ कि आपके जो गेस्ट होंगे या घर के जो मेंबर्स होंगे ना, आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ लिया है मैंने dal makhani का मसाला, ठीक है, ड्राई मसाला मैंने बनाया है। अगर आप लोगों को चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं आप लोगों के साथ में ये रेसिपी भी शेयर करूँगी। ये जो मसाला है ये मैंने घर पे ही बनाया है और ये डालने के बाद में जो इसका टेस्ट है और जो इसकी महक है बहुत ही अच्छी आती है, तो वो ज़रूर डालिएगा आप इसके अंदर। अगर वो नहीं है तो आप इसकी जगह आप डाल सकते हो किचन किंग मसाला, ठीक है, या फिर किचन किंग मसाला भी नहीं है तो फिर आप डाल सकते हो यहाँ पे गरम मसाला। जब हमारी दाल तैयार हो चुकी है, यहाँ मैंने डाल दी है लास्ट में कसूरी मेथी जो कि रोस्टेड है, कसूरी मेथी डाल दी है। ये थोड़ा सा इसको और क्रीमी टेक्सचर देने के लिए मैंने डाल दी है फ्रेश क्रीम। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो इसी स्टेज पे तो आप डाल सकते हो, अदरवाइज आप सर्विंग के टाइम पे डाल सकते हो। और यहाँ मैंने आ, क्या किया है कि जब मैं आ, ये बना रही थी तो क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा थी और सर्विंग के टाइम की जो वीडियो थी वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर नहीं कर पाई, वो हमारा लास्ट का वीडियो रह गया। तो सर्विंग के लिए आपको क्या करना है, जब आप लास्ट में डालते हो तो ऊपर से थोड़ी सी आप धनिया पत्ती के साथ में और हमारी फ्रेश क्रीम के साथ में आप इसको गार्निश कर सकते हो, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपको dal makhani मिलेगी। बहुत ही अच्छे से ये घुट चुकी है। इसको बनाते हुए मुझे लगे थे दो से ढाई घंटे। बहुत स्लो फ्लेम पे हम इसको वर्क करते हैं। तो एक बार आप इस तरीके से बनाइए और अगर अच्छी लग रही हो तो मुझे।